Hello everyone, I am Trupti. Welcome to NPC and today's lecture is based on application of Gauss law. Okay, four basically applications हैं Gauss law की जो कि हम वन बाय वन स्टडी करेंगे। तो फर्स्ट जो इस वीडियो में हम डील करने वाले हैं that is the electric field due to infinitely long straight uniformly charge wire. Okay, but इसके पहले हमने लास्ट वीडियो में सीखा था Gauss law, Gauss law के बारे में और उसके इक्वेशन के बारे में। ओके, तो Gauss law की इक्वेशन क्या होती है? इक्वेशन में हमने सीखा था total electric flux phi is equals to Q inside upon epsilon naught. Okay, ये हमने सीखा था। और फाई की एक और इक्वेशन होती है that is E dot D A. Okay, and यहाँ पर आप एक स्मॉल सर्कल लेते हैं। स्मॉल सर्कल का मतलब होता है क्लोज्ड सरफेस। ओके, सो हमने ये टू इक्वेशंस Gauss law में सीखी थी। अब Gauss law का यूज करके हम कॉम्प्लेक्स सिस्टम की Electric field को कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं ये हम एप्लीकेशंस ऑफ Gauss law में जानेंगे। Okay, so one by one हम फोर एप्लीकेशंस जो हैं मेनली वो डील करेंगे। तो फर्स्ट हमारे इस वीडियो में हम एक यूनिफॉर्मली चार्ज्ड वायर लेते हैं। ठीक है, ये जो वायर है ये इनफाइनाइट लेंथ का है। ओके, ये क्या है? इनफाइनाइट लेंथ का। इनफाइनाइट का एक्चुअल मीनिंग ये नहीं है कि आप इनफाइनाइट पे चले जाओ। ओके, एक्चुअली इनफाइनाइट जो है वो रिलेटिव पे डिपेंड करता है, आप कैसे चीज़ों को रिलेट करते हैं। ओके, मीन्स अगर आपके पास एक ये शीट है और काफ़ी छोटा यहाँ पॉइंट कंसिडर कर लिया तो इस पॉइंट के लिए ये शीट इनफाइनाइट होगी। ओके, मीन्स इससे ये सिर्फ ये एरिया जो ये देख पा रहा है पा रही है यही दिखेगा। ओके, बाकी सब ये पूरा वाइट वाइट दिखेगा। तो इसके लिए, इस पॉइंट के लिए ये शीट इनफाइनाइट है। और अगर यही पॉइंट को आप एक किलोमीटर दूर जाकर रख दें तो ये शीट जो है वो एक point charge की तरह बिहेव करेगा। तो इनफाइनाइट जो है वो एक्चुअल नहीं है, वो हमारे सेंस पर डिपेंड करता है कि हम चीज़ों को किस तरह से लेते हैं। डिस्टेंस वेरी करके हम इनफाइनाइट की डेफिनेशंस को समझ सकते हैं। ओके, आई होप ये पॉइंट क्लियर होगा। अब हमने क्या किया, एक लॉन्ग स्ट्रेट वायर लिया, यूनिफॉर्मली चार्ज है। इसका मतलब ये है कि वायर के हर एक पॉइंट पे चार्जेस सेम है और पॉजिटिव चार्ज है। पॉजिटिव चार्ज है इसका मतलब क्या है कि जो भी Electric field यहाँ बनेगी वो आउटवर्ड होगी। ठीक है, means away from the charge होगी। ये हमने सीखा था Electric field lines के केस में। ओके, अगर यहाँ नेगेटिव चार्ज होता, नेगेटिव भी ले सकते हैं, नेगेटिव होता तो क्या होता, towards the charge, electric field की जो डायरेक्शन है वो चेंज हो जाती है, ऑपोजिट हो जाती। ठीक है, अब ये आ, हमने कहा कि हम आर डिस्टेंस, ये जो आप इनफाइनाइटली वायर देख रहे हैं इसके किसी भी पॉइंट पर आपको Electric field फाइंड आउट करना है, ठीक है, due to this infinitely long straight wire. तो हमने कहा इस पॉइंट पे हम Electric field फाइंड आउट करना चाहते हैं जो कि इस वायर से आर डिस्टेंस पर मेजर किया हुआ है, ठीक है। मीन्स आर डिस्टेंस पर एक पॉइंट है, अब यहाँ पर आपको Electric field फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो हमने Gauss's law में स्टडी किया है, गाउस लॉ में स्टडी किया है कि अगर आपको Electric field चाहिए तो आपको एक गाउशियन सरफेस बनाना पड़ेगा, एक गाउशियन सरफेस कंस्ट्रक्ट करना पड़ेगा। मीन्स गाउशियन सरफेस का मतलब क्लोज्ड सरफेस, ओके, थ्री डी। तो क्लोज्ड सरफेस आप इस पॉइंट को लेकर किस तरह से बनाएंगे जिसके थ्रू आप इस वायर को कवर कर सके, ठीक है। तो गाउशियन सरफेस सबसे पहले तो आपने क्या किया, एक गाउशियन सरफेस को कंस्ट्रक्ट किया, ओके। अब गाउशियन सरफेस इस वायर के थ्रू किस तरह से कंस्ट्रक्ट की जा सकती है, ड्रॉ की जा सकती है, जिसमें ये पॉइंट कंसीडर हो जाए और ये जो वायर है इसका एक्सिस और जो भी आप ड्रॉ कर रहे हैं, अभी हमने ये, अभी ये सिलेंडर को भूल जाइए, अभी क्या है सिर्फ आपके पास वायर ही है, ओके। ये टाइम सेव के लिए मैंने पहले से ही डायग्राम बना दिया, बट अभी आपको सिर्फ वायर ही गिवन है, ये जो सिलेंडर है ये गिवन नहीं है। अब इस पॉइंट के थ्रू आप ऐसा कौन सा शेप बनाएं कि ये जो वायर है वो पूरा पूरी तरह से इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाए हर एक पॉइंट पे, ओके। तो Gaussian surface long straight wire के लिए कैसा होता है, सिलेंड्रिकल, ओके। तो सिलेंड्रिकल शेप हम इस लाइन के थ्रू, इस इनफाइनाइट लॉन्ग वायर के थ्रू सिलेंड्रिकल शेप को ड्रॉ कर दिया हमने, ओके। अब यहाँ से इस सरफेस से पी पॉइंट का डिस्टेंस आर है, ओके। तो सेकंड सरफेस से, ओके, पीछे का जो सरफेस है यहाँ से भी आपको डिस्टेंस आर ही लेनी है, ओके। मीन्स हर एक पॉइंट, इस पॉइंट को देखें या इस पॉइंट को देखें, किसी भी पॉइंट को देखें सिलेंडर के ये सरफेस पर, तो क्या होगा, डिस्टेंस सेम रहेगी। और इस साइड से भी देखें तो डिस्टेंस सेम ही रहेगी, आर ही रहेगी। क्यों? क्योंकि सिमेट्री आपको इस तरह से आ, कोई सरफेस ड्रॉ करना है ताकि वो सिमेट्री रहे, ओके। गॉसियन सरफेस की ये कंडीशन है कि अगर आपको आ, किसी भी पॉइंट पे Electric field फाइंड आउट करना है तो उसके अराउंड आपको एक ऐसा क्लोज्ड सरफेस चाहिए जिसमें हर एक पॉइंट पर सिमेट्री रहे, हर एक पॉइंट पर Electric field की वैल्यू सेम रहे। और एक और कंडीशन ये है कि किसी भी सिस्टम के थ्रू आपको गॉसियन सरफेस को ड्रॉ करना है तो आप दो चीज़ें ध्यान रखें कि Electric field या तो पैरेलल हो सरफेस के या फिर परपेंडिकुलर हो, क्योंकि ये दो चीज़ें आपके डेरिवेशन को इजी कर देंगी। क्योंकि पैरेलल होंगी तो कॉस थीटा की वैल्यू, थीटा की वैल्यू जीरो हो जाएगी, कॉस जीरो की वैल्यू वन होगी। ओके, एंड परपेंडिकुलर होगी तो कॉस 90 की वैल्यू जीरो हो जाएगी। तो इससे आपको सॉल्व करने में इजी रहेगा। इसलिए सरफेस को आपको ऐसा चूज करना है जहाँ पर एंगल जीरो डिग्री रहे और 90 डिग्री रहे। ओके, क्लियर है। अब हमने क्या किया कि एक ये सिलेंडर ड्रॉ कर दिया। ओके, सिलेंड्रिकल सरफेस ड्रॉ कर दिया around this wire of length L. Okay, इस सिलेंडर की लेंथ कितनी है L and radius R, small R लिया। ओके, तो अब यहाँ सिलेंडर की थ्री सरफेसेस होंगी। देखिए ये जो एंड है, ये वाला जो सर्कुलर एंड दिख रहा है आपको, ये फर्स्ट सरफेस हम कंसिडर कर लेते हैं। ओके, ये सेकंड सरफेस जो सर्कुलर एंड दिख रहा है वो सेकंड सरफेस कंसिडर कर लेते हैं। और एक ये वाला जो सरफेस है, ये कर्व्ड सरफेस जो है वो हम थर्ड सरफेस एक कंसिडर कर लिया। ठीक है, डेरिवेशन को इजी करने के लिए हम ये थ्री सरफेसेस को कंसिडर करते हैं। अब ये कर्व्ड सरफेस जो है इस पर Electric field की डायरेक्शन तो अवे फ्रॉम द चार्ज है, चार्ज है। ओके, क्योंकि ये जो चार्जेस हैं ये इस तरह से यूनिफॉर्म Electric field बनाएंगे, तो चार्ज की जो डायरेक्शन है वो Electric field की जो डायरेक्शन है वो अवे फ्रॉम द चार्ज होगी, तो Electric field की डायरेक्शन इस डायरेक्शन में। और अगर यहाँ पर आप एक एरिया कंसिडर करते हैं, पी के अराउंड कोई एरिया कंसिडर करते हैं, तो एरिया वेक्टर भी क्या होगा, इसी डायरेक्शन में पैरेलल टू Electric field, तो एरिया वेक्टर की डायरेक्शन भी होगी along the electric field, same direction हो गई, तो यहाँ पर थीटा की वैल्यू क्या होगा, zero degree. And circular faces पर देखें तो Electric field की डायरेक्शन तो यही रहेगी, चाहे इस साइड से देखिए या इस साइड से देखें, Electric field की डायरेक्शन तो सेम ही रहेगी, outward from this charge. Okay, and but area जो वेक्टर है वो ये सरफेस ले रहे हैं आप, ऊपर का जो सरफेस है वो ले रहे हैं, तो एरिया वेक्टर क्या होगा, सरफेस के परपेंडिकुलर होता है, नॉर्मल टू द सरफेस होता है, तो ये होगा अपर साइड। तो इन दोनों के बीच का जो एंगल ड्रॉ होगा 90 डिग्री। ओके, मीन्स यहाँ थीटा की वैल्यू क्या पुट करेंगे आप, 90 डिग्री। ओके, जैसे ये इस तरह से आपने एक सिलेंडर ड्रॉ किया है तो ये आपका सर्कुलर सरफेस हो गया। ठीक है, ये कर्व्ड सरफेस है, तो कर्व्ड सरफेस के हर एक पॉइंट से perpendicular outward electric field lines निकलेंगी। और ये जो अगर आप ये वाला सरफेस कंसिडर करते हैं तो इसके परपेंडिकुलर ही इलेक्ट्रिक सॉरी एरिया वेक्टर की डायरेक्शन होगी, तो ये दोनों पैरेलल हो गई। ओके, यहाँ तक क्लियर है। अब अगर हमें पूछे कि ये जो सिलेंड्रिकल शेप है इसमें टोटल चार्ज कितना है, तो हम नहीं बता पाएंगे। बट अगर आपसे ये पूछे कि चार्ज डेंसिटी कितनी है, तो ये क्वेश्चन आप इजीली आंसर कर सकते हैं, क्योंकि linear charge density lambda is equals to होती है Q by L. Okay, means total charge inside जो सरफेस के है तो जो चार्ज है वो इनसाइड होगा। Okay, total inside charge upon length, means एक मीटर में कितना चार्ज है इस पे लैम्डा, टू मीटर हो तो टू लैम्डा, थ्री मीटर हो तो थ्री लैम्डा। तो आप चार्ज को इजीली डिफाइन कर दिया है यहाँ पर। ओके, अब हम बात करते हैं Electric field पर। बट हमने क्या कंसिडर किए, थ्री फेसेस कंसिडर किए, तो इन थ्री फेसेस के थ्रू पहले नेट Electric flux या total electric flux find out कर सकते हैं। ओके, क्यों? क्योंकि हमारे पास Gauss's law के अकॉर्डिंग जो फॉर्मूला है वो क्या होता है, Gauss's law क्या होता है, phi is equals to Q inside by epsilon naught, और इसी को आप बोलते हैं E dot D A. Okay, vector sign, ये Gauss's law की डेफिनेशन से। अब हम टोटल, ये जो फ्लक्स है ये क्या है, टोटल, तो total electric flux due to surface one, two and three, ये फाइंड आउट कर लेंगे एंड इस इक्वेशन में पुट कर देंगे तो आपके पास Electric field की वैल्यू आ जाएगी। कैसे देखते हैं, देखो टोटल Electric flux के लिए first phi one, phi two and phi three, total electric flux इन तीनों के थ्रू जो भी Electric flux मिलेगा आपको उन सभी को आपको ऐड करना है, तभी आपको टोटल Electric flux मिलेगा। और Electric flux को डायरेक्टली आपको ऐड करना है क्योंकि ये स्केलर क्वांटिटी है। अब फ्लक्स थ्रू सरफेस वन, ये कौन सा सरफेस है, सर्कुलर सरफेस है, ठीक है, तो इससे आप किस तरह से डिनोट करते हैं, ई डॉट डी ए। पहले तो ये डेफिनेशन के थ्रू आप इक्वेशन पुट कर दें, ठीक है, यहाँ पर भी E dot D A and then E dot D A. Now flux through one, one के लिए ई डॉट डी ए, यहाँ एंगल क्या हुआ, cos ninety, so A dot B, A B cos theta होता है, तो यहाँ कॉस नाइन्टी कर दो। ओके, यहाँ E dot D A second सरफेस के लिए सेकेंड सरफेस भी सर्कुलर है तो यहाँ पर भी कॉस 90 हो जाएगा, क्योंकि एंगल क्या है, 90 डिग्री है। ई एंड डी ए के बीच का थीटा जो है वो angle between electric field and area vector, so 90 degree. And then third surface के लिए एंगल क्या होगा, 0 डिग्री, क्योंकि दोनों पैरेलल हैं। So E dot D A cos 0, cos 90 क्या होता है, 0, तो ये टर्म दोनों 5 1 एंड 5 2 ये दोनों 0 हो जाएंगे। बचेगा आपके पास जो रिमेनिंग टर्म है that is E into D A, cos 0 की वैल्यू 1 होती है। ओके, मीन्स टोटल जो फ्लक्स है वो ड्यू टू सरफेस 3, जो कर्व्ड सरफेस है उसी के थ्रू टोटल फ्लक्स आएगा। टोटल फ्लक्स आप देखिए, ये जो ई है, E dot D A, sorry E into D A, ये मिला आपको। Electric field इस कर्व्ड सरफेस के हर एक पॉइंट पर इक्वल है। क्यों? क्योंकि डिस्टेंस सेम है। आर डिस्टेंस आप इस पॉइंट पर जाए चाहे इस पॉइंट पर कहीं पर भी चले जाएं, डिस्टेंस सेम है और चार्जेस भी सेम है, तो Electric field क्या होगा, सेम, मीन्स कांस्टेंट। तो Electric field आपका कांस्टेंट है, तो it is taken out of the integration. Okay, and D A, so D A total area, area क्या हो जाएगा सिलेंडर का, ई इंटू एरिया क्या होता है, 2 pi R L. Okay, area of cylinder is 2 pi R L, so E into 2 pi R L and total electric flux आपको ये मिला। ठीक है, now electric flux total Q inside upon epsilon naught होता है। ओके, ये इक्वेशन आपके पास है, Q inside upon epsilon naught and E dot 2 pi R L, ये आपने अभी फाइंड आउट किया है, दोनों को इक्वेट कर दिया तो Electric field, Electric field क्या हो जाएगा आपके पास, E is equals to 2 pi R L, ये डिनोमीटर में चला जाएगा, so Q inside upon 2 pi epsilon naught R into L. अब ये वाला जो टर्म है क्यू बाई एल, ये क्या है, linear charge density lambda. So E is equals to lambda by 2 pi epsilon naught into R. ये आपके पास आया electric field. Okay, and electric field is inversely proportional to R, means जैसे जैसे आप ये डिस्टेंस दूर करेंगे, ओके, इंक्रीज करेंगे तो Electric field की वैल्यू डिक्रीज हो जाएगी। ओके, इस पॉइंट को अगर आप यहाँ पर लेते हैं तो Electric field इस पॉइंट के कंपैरिजन में, यहाँ इस प्लेस के कंपैरिजन में यहाँ कम होता है क्योंकि डिस्टेंस इंक्रीज हो गई है। ओके, सो डिस्टेंस के इंक्रीज से Electric field क्या होती है, डिक्रीज हो जाती है, वीक हो जाती है जैसे जैसे। तो ऑब्वियस सी बात है कि चार्जेस अगर यहाँ हैं तो चार्ज के पास में ज़्यादा Electric field होगी। ओके, तो ई और आर का अगर आप ग्राफ प्लॉट करें तो ग्राफ इस तरह से आएगा, Electric field E and R के बीच में ग्राफ इस तरह से आएगा। ये क्या होता है, डिक्रीज का, ठीक है, E is inversely proportional to one by R. So ये हुआ आपका Electric field due to infinitely long straight uniformly charged wire. Okay, इसमें हमने क्या किया, इसमें डेरिवेशन के थ्रू आपने Electric field फाइंड आउट करी। पॉइंट पी पर एक इनफाइनाइटली लॉन्ग वायर लिया, इससे आर डिस्टेंस पर आपने एक पॉइंट पी लिया और उस पॉइंट के थ्रू आपने एक सिलेंड्रिकल सरफेस कंसिडर किया। इस सरफेस के थ्री फेसेस लिए, वन टू एंड थ्री। अब वन सरफेस जो first surface and second surface है वो तो क्या है, सर्कुलर है, तो सर्कुलर का जो, अ, एरिया वेक्टर है, ये एरिया वेक्टर है, ये क्या होता है, आउटवर्ड। किसी भी सरफेस के लिए एरिया वेक्टर तो आउटवर्ड होता है, ठीक है, परपेंडिकुलर। तो ये वेक्टर का डायरेक्शन, ये Electric field का डायरेक्शन, क्योंकि Electric field क्या है, यूनिफॉर्म है इस स्ट्रेट वायर पे। ओके, तो Electric field की डायरेक्शन तो सेम ही है। And away from the charge, okay, positive charge है इसलिए away from the charge outward, and अगर नेगेटिव होता तो इनवर्ड होता टुवर्ड्स द चार्ज। तो हमने क्या किया, अ, फर्स्ट एंड सेकंड सरफेस के थ्रू तो कोई Electric flux नहीं मिला। क्यों? क्योंकि दोनों के बीच में एंगल 90 डिग्री है, दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, ई एंड डी है, तो फ्लक्स वहां से जीरो। बट थर्ड सरफेस जो कर्व्ड सरफेस है उसके थ्रू फ्लक्स मिला और फ्लक्स की जो वैल्यू है that is E into two pi R L, total flux. Okay, अब टोटल फ्लक्स की जो वैल्यू है गाउस लॉ के according Q inside upon epsilon naught होती है, तो हमने इक्वेट कर दिया और Electric field फाइंड आउट कर दिया, E is equal to lambda upon two pi epsilon naught into R. Okay, यहाँ लेमडा कांस्टेंट है क्योंकि पर लेंथ में जो इलेक्ट्रिक चार्जेस हैं वो तो सेम ही रहेंगे, सो लेमडा कांस्टेंट है, टू कांस्टेंट है, पाई कांस्टेंट है, and epsilon naught permittivity of free space ये भी कांस्टेंट है। तो ई की जो वैल्यू है वो वेरी करेगी आर के साथ। Okay, E is inversely proportional to R. So this is all about the electric field due to infinitely long straight uniformly charged wire. अब हम नेक्स्ट वीडियो में इनफाइनाइट शीट के थ्रू Electric field फाइंड आउट करेंगे। Okay, so stay tune with NPC and keep watching and keep learning. Thank you so much.